नमस्कार मित्रों, RENESA CLASSES में आपका स्वागत है। मित्रों, आज की क्लास में हम कॉलेज सहायक प्रोफेसर हिंदी की परीक्षा में निर्धारित जो कुछ विशिष्ट कहानियाँ लगी हुई हैं उनमें से एक का अध्ययन करते हैं। वो कहानी है कफन। कफन कहानी प्रेमचंद की महान कहानियों में शामिल है। मित्रों, कफन कहानी पर मैं कुछ भी बात करूं उससे पहले मैं आपको याद दिला दूं कि हिंदी गद्य साहित्य का अध्ययन करते समय हमने इस बिंदु को उठाया था कि कहानी बेहतरीन कौन सी होती है। कहानी बेहतरीन वो होती है जो अपने उद्देश्य में अप्रत्यक्ष होती है। जो कहानी अपने उद्देश्य में सीधे-सीधे प्रत्यक्ष होती है वो कहानी कहाँ रह गई? वह तो एक सपाट बयानी या कोरा उपदेश मात्र होके रह जाता है। जब तक कहानी पाठक वर्ग को स्वयं निष्कर्ष निकालने की छूट प्रदान नहीं करती है तब तक कहानी में कहानीपन क्या रह गया? तो वो कहानी जिसके द्वारा पाठक स्वयं उसकी संवेदनाओं की तह में जाए और अपने स्वयं के निष्कर्ष निकाले और आनंदित हो ये निष्कर्ष निकाल करके कि ये मेरे स्वयं के निष्कर्ष हैं, उसे भी रचना धर्मिता के समान ही सुख मिलेगा सहृदय को, जब कहानी अपने उद्देश्य में अप्रत्यक्ष होती है और पाठक वहां से उसकी मूल संवेदना को अपने मस्तिष्क, अपने हृदय के द्वारा उस मूल संवेदना को ग्रहण करता है। मित्रों, हम सभी जानते हैं कि प्रेमचंद हिंदी के महान कथाकार हैं। रामविलास शर्मा ने तो यह कहा है कि ये उपन्यासकार बड़े हैं, लेकिन वास्तव में सच ये है, जैसा कि वीर भरत तलवार कहते हैं कि प्रेमचंद कहानीकार बड़े हैं। वो तो रामविलास शर्मा तो जो वर्ग संघर्ष है उसको बड़े व्यापक पैमाने पर देखना चाहते हैं, इसलिए प्रेमचंद के उपन्यासकार रूप को ज़्यादा महत्व देते हैं, क्योंकि कहानी में वर्ग संघर्ष की उतनी व्यापक अभिव्यक्ति संभव नहीं है। उपन्यास में तो स्पेस है बहुत ज़्यादा। लेकिन प्रेमचंद की कहानियाँ एक से बढ़कर एक मार्मिक कहानियाँ और उनके पात्र ऐसे लगते हैं हमारे जीवन के आसपास के पात्र हैं।
प्रेमचंद की अंतिम कहानी कफन, सामान्यतः इसको अंतिम कहानी माना गया है, जिसका प्रकाशन वर्ष 1936 ईस्वी है। हालाँकि प्रेमचंद के बड़े विशेषज्ञ हैं कमल किशोर गोयनिका, जिन्होंने बहुत अच्छा काम प्रेमचंद पर किया भी है, कुछ नया भी किया है, लेकिन प्रेमचंद को कुछ अलग दृष्टिकोण से देखा है, जो उसकी कहीं न कहीं प्रेमचंद की छवि को धूमिल करने का प्रयास भी गोयनिका ने किया है। परंतु गोयनिका की जो पुस्तक है प्रेमचंद की कहानियों का कालक्रम अनुसार अध्ययन, उसमें तो गोयनिका ने बताया है कि कफन के बाद भी कश्मीरी सेब और क्रिकेट मैच के नाम से कहानियां आई हुई हैं। तो कमल किशोर गोयनिका गोयनिका के अनुसार तो बात करें कि प्रेमचंद की जो अंतिम कहानी है वो क्रिकेट मैच है। ठीक है, गोयनिका का अलग विचार है। ऐसे तो मैंने आपको जब प्रेमचंद की पहली कहानी पर विचार किया था तो मैंने आपको बताया कि प्रेमचंद की पहली कहानी सब अलग अलग मायने में है। कहीं सोजे वतन पहला कहानी संग्रह, कहीं दुनिया का अनमोल रतन, कहीं इसके दुनिया हुब्बे वतन, कहीं सौत, कहीं पंच परमेश्वर, कहीं बड़े घर की बेटी, कहीं बलिदान, तमाम कहानियों का रेफरेंस आता है। आपको मैंने विस्तार से वहाँ समझाया है कि आखिर ये इस प्रकार की विचारधारा क्यों है। तो प्रेमचंद की प्रथम उस दृष्टिकोण से हम बात कर चुके हैं, लेकिन आज हम इसकी अंतिम कहानी पर बातचीत करेंगे, कफन। और मित्रों, एक मेरे साथ तो बड़ी समस्या ये भी है कि जब इन कालजयी रचनाओं को पढ़ता हूं तो हर बार कुछ नया ही अर्थ पाता हूं, और ये कालजयी रचना की पहचान भी है। ये बात सही है कि प्रेमचंद की जो ये कहानी है कफन, ये दलितों के ऊपर लिखी गई कहानी है, और इनसे पहले जो 1930 में पूस की रात कहानी आई थी वो किसान जीवन पर लिखी गई प्रेमचंद की अंतिम महत्वपूर्ण कहानी है। लेकिन अंतिम कहानी तो कफन की बात की जाती है। गोयनिका के अनुसार पूछेंगे तो क्रिकेट मैच कर देंगे। और कफन कहानी किसान जीवन पर नहीं है, दलितों के ऊपर लिखा गया है। अब प्रेमचंद ने इस कहानी में दिखाया है, अभी हम इसका पाठ भी इसका अध्ययन करेंगे, एक एक बिंदु का अध्ययन करेंगे, क्योंकि इन कहानियों से सवाल संवेदना से आता है, पात्र योजना से आता है कि कौन सा पात्र क्या अभिव्यक्त कर रहा है, और यदि कोई बेहद चर्चित पंक्ति आ रही है या कोई प्रकृति चित्रण से संबंधित पंक्ति आ रही है तो वह तो पेपर में जरूर आती है। चूँकि बहुत बड़ी विधा नहीं है, इसलिए पूरी कहानी का अध्ययन करना हमारे लिए लाजमी है।
मित्रों, ये कहानी मोटे तौर पर आप सबने पढ़ रखी है और विशेष जब भी आप इंटरव्यू साक्षात्कार वगैरह में जाते हैं तो वहाँ भी कफन कहानी की मूल संवेदना से सवाल ज़रूर पूछते हैं। इस कहानी में प्रेमचंद ने दिखलाया है कि घीसू और माधव है, घीसू पिता है, माधव उनका पुत्र है, लेकिन दोनों कामचोर है। घीसू एक दिन काम करता है तो तीन दिन आराम करता है। माधव तो और बड़ा कामचोर है, उसका भी गुरु निकल रहा है अपने पिता का भी। आधे घंटे काम करेगा तो एक घंटा सुस्त आएगा, इसलिए गांव में इनको कोई मजदूरी भी देना नहीं चाहता है। और किसी घोर मजबूरी फंसी हुई है कि कोई आदमी नहीं मिल रहे काम के लिए तो इनको ले आओ। मुख्य तौर से ये लोग जब घर में दो तीन पैसे पड़े होते हैं कुछ भी, तो फिर कोई काम नहीं करते हैं। आलसी के रूप में इसमें दिखाया गया है। और काम में बताया गया है कि घीसू जो है वो पेड़ पर चढ़ करके लकड़ी काट लेता है, माधव उनको बाजार में बेच आता है, जो मिलता है उससे काम चल जाता है। लेकिन ये क्या प्रेमचंद दिखा रहे हैं कि जो माधव की पत्नी है जिसका नाम है बुधिया। मित्रों, एक बात बराबर ध्यान रखेंगे आप कि प्रेमचंद की पहले उर्दू में कहानियाँ पहले आती थी, हिंदी में बाद में अनुवाद करते थे। वैसे तो कफन कहानी उर्दू में तो जामिया में दिसंबर 1935 में ही प्रकाशित हो गई थी, लेकिन जब ये हिंदी में आई तो हिंदी में सर्वप्रथम इसका प्रकाशन अप्रैल के माह में 1936 ईस्वी में हुआ और वो भी चांद पत्रिका में प्रकाशित हुई थी ये रचना। डाटा पूछ सकते हैं किस पत्रिका में प्रकाशित हुई थी ये कहानी, चांद पत्रिका में, किस महीने के अंक में, अप्रैल के महीने के अंक में कफन। प्रकाशन वर्ष हिंदी के अनुसार पूछेंगे, छत्तीस ही करेंगे। प्रेमचंद ने इसमें क्या दिखला दिया है? दलित लोग यूपी में तो प्रेमचंद का एक तो उपन्यास है रंगभूमि, जिसमें जाति सूचक शब्द का प्रयोग मिलता है वो, और एक ये कफन। इन कहानियों की, उपन्यासों की तो आहुति दी जाती है, जलाते हैं लोग, दलित लोग ही जलाते हैं। कफन कहानी में प्रेमचंद ने लिखा है कि बुधिया तड़प रही है प्रसव पीड़ा से, जो माधव की पत्नी है वो तड़प रही है, ये आलू खा रहे हैं, आलू सेक रहे हैं, खा क्या रहे हैं, गटक रहे हैं। घीसू माधव दोनों एक दूसरे से कहते हैं कि जाओ देख के आओ, कोई नहीं जाना चाह रहा। और फिर घीसू ने वो एक कहानी और सुना दी बीच में, जब ठाकुर के घर गया था, कैसे पूड़ियाँ खाई थी चटकारे ले ले करके। क्या मानवीयता है, एक तड़प तड़प कर मरने वाली हैं ये लोग, या तो आलू खा रहे हैं या तो खाने वाले किस्सों को याद कर रहे हैं। माधव भी कहता है कि ऐसा बोझ हमें मिल जाए तो कहना ही क्या।
और सुबह देखता है जाकर के माधव तो वो तड़प तड़प के मर चुकी है, उसकी आँख डेबरी की तरह निकली हुई है, बुधिया इस संसार से मुक्ति पा चुकी है, क्योंकि उसके पेट का बच्चा मर गया है, वो मर चुकी है। फिर वही गांव की कुछ महिलाएं आती हैं तो वो रोती हैं बेचारी, जो संवेदनशील महिलाएं हैं। बाकी ठाकुर के पास जाता है, घीसू रोना रोता है कि अब सब खर्चा कर दिया हमने, दवा दारू में पैसे हमारे पास है नहीं। झूठ बोलता है, झूठे हैं ये लोग, काम चोर हैं ये लोग। आलू किसी खेत से चुरा लाए, कभी मटर चुरा लाए, मौका मिला तो खा लेते हैं। क्या दलित लोग इतने कामचोर होते हैं, इतने झूठे होते हैं? और कुल मिलाकर के सब लोगों से मिला जुलाकर पाँच रुपये मिल गए, कफन लेने गए और कफन लेने के लिए गए और वहाँ देखा तो मधुशाला में आकर्षण हो गया, वहाँ बैठे शराब पी, चखना के साथ कुछ मछली के साथ में कलेजी वगैरह लेकर के। चखना होता है मित्रों, जो शराब का जब पान करते हैं तो कुछ उसके साथ में खाने पीने का आइटम, दोनों खाते पीते हैं और कफन तो लेते ही नहीं है। अब लोगों ने इस पे आरोप लगाया कि अरे भाई, कोई इतना दलित असंवेदनशील कैसे हो सकता है जो अपनी पत्नी के कफन के लिए वो माधव और उसका पिता घीसू वो जाकर के कफन के पैसों से तो शराब पी गए, पूड़ियाँ खा गए। बड़ा अजीब है। इस कहानी का विरोध किया गया। हाँ, खैर बात भी ठीक कह रहे हैं लोग बाग, यदि सतही दृष्टिकोण से देखा जाए तो ऐसा ही भावबोध पैदा होता है। मित्रों, ये बहुत ही संक्षिप्त में मैंने आपको कथानक सुनाया है। अब मैं आपको प्रेमचंद और उसकी रचना धर्मिता और इस कफन की जो वास्तविक अनुभूति क्या है, ये मैं आपको आज की क्लास में बतलाता हूँ, जो आपको पूरे जीवन काम आने वाला है। मित्रों, इसमें तो कोई दोराय नहीं है कि हिंदी कथा संसार में प्रेमचंद का कोई प्रतिद्वंदी ही नहीं है। इस बात को कहने में हमें कोई संकोच नहीं है। जब हम कथाकार कह रहे हैं तो कथा साहित्य में उपन्यास और कहानी शामिल हो जाते हैं और कथा सम्राट कहलाते हैं। आप याद करो, बांग्ला के शरद चंद्र चट्टोपाध्याय ने तो इनको उपन्यास सम्राट कहा है। ये कथा सम्राट माने जाते हैं। और प्रेमचंद उत्तर भारत का जो निम्न और मध्यम वर्ग है, इसके तो सीधे सीधे चितेरे कहे जा सकते हैं कि प्रेमचंद उत्तर भारत के निम्न वर्ग और मध्य वर्ग के चितेरे हैं और उनकी कहानियों में समाज के सभी वर्ग दिख जाते हैं, उच्च वर्ग भी दिख जाता है और समाज के सभी वर्ग प्रेमचंद की कहानियों को पसंद करते हैं।
जब हम प्रेमचंद की कहानियों का विश्लेषण करते हैं तो प्रेमचंद के व्यक्तित्व के दो पहलू उजागर होते हैं। ये सत्य है कि लेखक की कहानी कला विकसित होती है। आप याद करो, हिंदी कहानी का उद्भव और विकास पढ़ाते समय मैंने आपको बताया था कि कहानी की कोई निश्चित परिभाषा दी ही नहीं जा सकती, क्योंकि समय समय पर कहानी के संदर्भ में मान्यताएँ, अवधारणाएँ मान्यताएँ, अवधारणाएँ और इसका स्वरूप बदलता रहता है। स्वयं प्रेमचंद ने कहानी कला के नाम से तीन निबंध लिखे हैं जो उनके साहित्य के उद्देश्य में शामिल हैं। और प्रेमचंद पहले कहा करते थे कि एक अच्छी कहानी वो है जो किसी मनोवैज्ञानिक सत्य पर आधारित हो। उससे पहले तो खैर उन्होंने ये बात कही है कि कहानी एक आख्यायिका घटना मात्र है। फिर वो कहा उनका उनका दृष्टिकोण बड़ा विकसित हुआ प्रेमचंद का। फिर कहा कि एक अच्छी कहानी वो है जो किसी मनोवैज्ञानिक सत्य पर आधारित हो। लेकिन जब प्रेमचंद की कहानी की समझ और अधिक बढ़ती है तो फिर वो निष्कर्ष निकालते हुए तीसरे सोपान पर कहते हैं कि एक अच्छी कहानी वो है जिसमें आत्मा की एक झलक मिल जाए। कि आज कहानी में बहुत ज़्यादा स्थान, घटनाओं, पात्रों के अंबार की ज़रूरत नहीं है। एक अच्छी कहानी वो है जिसमें आत्मा की एक झलक मिल जाए। मित्रों 1930 ईस्वी के दौर के बाद की कहानी और 1930 के दौर के पहले की कहानियों में आप देखेंगे तो प्रेमचंद की इन दोनों दौरों की कहानियों में आपको समानता ही नहीं मिलेगी, क्योंकि 1930 के बाद प्रेमचंद ने एक से बढ़कर एक महान श्रेष्ठ कहानियाँ लिखी हैं जो प्रेमचंद की प्रसिद्धि का बड़ा कारण है। चाहे आप उसको सदगति कह सकते हो, ठाकुर वाला कुआँ कह सकते हो, आप पूस की रात कह सकते हो, कफन कह सकते हो। प्रेमचंद के दृष्टिकोण का ये विकास बड़े यथार्थवादी ढंग से हुआ, जबकि प्रारंभिक दौर की जो कहानियाँ हैं वहाँ आदर्शवाद की प्रधानता देखने को मिलती है। आप बड़े घर की बेटी देख लीजिए, पंच परमेश्वर पढ़ लीजिए प्रारंभिक दौर की कहानियों में। तो प्रेमचंद की कहानियों का विकास कुछ इस प्रकार से होता है कि आदर्शवाद, फिर आदर्शोन्मुखी यथार्थवाद, जो प्रेमचंद की लगभग अधिकांश कहानियों की विशेषता है। और 1930 के बाद की कहानियों में यथार्थवाद का बहुत बेहतरीन आप कह सकते हैं कि बोलबाला है।
तो 1930 के बाद की कहानियों में यथार्थवाद का जो कटु सत्य देखने को मिलता है प्रेमचंद की कहानियों में, वो मित्रों बेहद प्रशंसनीय है। और ये तो आप जानते ही हैं कि इनका जो पहला कहानी संग्रह सोजे वतन है, उर्दू में आया था, इसमें दुनिया का अनमोल रतन जैसी आदर्शवादी कहानियां लगी हुई हैं। मित्रों, ये बात सही है कि प्रेमचंद पर प्रारंभ में गांधीवाद का प्रभाव देखने को मिलता है। पहले की कहानियों में देशभक्ति का जज्बा मिलेगा, कर्तव्य पालन, प्रेम, बलिदान, आदर्श की जो प्रवृत्ति है, आदर्शोन्मुखी यथार्थवाद की प्रवृत्ति है, वो बहुत सहज रूप से आप देख सकते हो। और इस दौर में इन्होंने प्रेमचंद ने राजा हलदौल, सती जैसी देशभक्तिपूर्ण, पंच परमेश्वर, विचित्र होली, आहुति, जुलूस, सत्याग्रह, शतरंज के खिलाड़ी, नमक का दरोगा, बड़े घर की बेटी, अलगे ओझा, ऐसी आदर्शवादी और सुधारवादी कहानियां उन्होंने लिखी है। लेकिन 1917 ईस्वी में प्रेमचंद में एक परिपक्वता देखने को मिलती है। आप उनकी कहानियों को ठीक से पढ़िए। 1917 ईस्वी से प्रेमचंद में एक परिपक्वता देखने को मिलती है। वो यथार्थवाद हल्का सा प्रारंभ हो जाता है। विशेष यथार्थवाद तो 1930 से प्रारंभ होता है। अब प्रेमचंद का जो एक नया रूप है कि वो किसानों के लिए लिखने वाले बनते हैं। 1917 के बाद देखिए प्रेमचंद ने विशेष ध्यान दिया इन चीज़ों पर। उनकी कहानी किसान जीवन पर लिखी गई प्रेमचंद की पहली कहानी की यदि आप बात करेंगे तो बलिदान है, जो 1918 ईस्वी में प्रकाशित हुई। तो प्रेमचंद अब एक नए रूप में देखने को मिलते हैं। अब कह सकते हैं कि ये किसानों के लिए लिखने वाले, गरीब और शोषितों के प्रति जो सहानुभूति रखने वाले, एक समस्या कहानीकार के रूप में अभी उभरते हुए दिखाई देते हैं। हो सकता है कि 1917 ईस्वी में जो रूस में बोल्शेविक क्रांति हुई थी, उसका प्रत्यक्ष नहीं तो अप्रत्यक्ष प्रभाव प्रेमचंद पर जरूर पड़ा है। यह अनायास नहीं है कि 1917 की रूस की बोल्शेविक क्रांति होती है और 1918 में प्रेमचंद की किसान जीवन पर लिखी गई पहली कहानी आती है बलिदान, जिसका पात्र गिरधारी है और जिसकी कहानी मैंने आपको कहानी का उद्भव और विकास पढ़ते पढ़ाते समय समझाया था आपको। और अब प्रेमचंद ने मुक्ति मार्ग, सुजान भगत, पूस की रात, सदगति, ठाकुर वाला कुआ, सवा सेर गेहूं, कफन, ऐसी कहानियों की रचना की।
और ये बड़ी चर्चित उल्लेखनीय कहानियाँ प्रेमचंद की हैं। आप ये भी ध्यान रखेंगे कि मैंने आपको एक डाटा बताया था प्रेमचंद को पढ़ाते समय कि शिक्षा विभाग में इंस्पेक्टर थे प्रेमचंद और 8 फरवरी 1921 ईस्वी में गांधी जी का साथ देते हुए असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी नौकरी से इस्तीफा भी इन्होंने दिया था। असहयोग आंदोलन के दौर में प्रेमचंद ने आज़ादी से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण जो कहानियाँ लिखी हैं, जैसे त्यागी का प्रेम, आहुति, जुलूस, चकमा कहानी पढ़ी है आप, चकमा, ऐसी कहानियाँ लिखी। और इनका जो कहानी संग्रह है जिसको ब्रिटिश सरकार ने 1932 में जब्त कर लिया था, समर यात्रा, उस समर यात्रा में आप इनकी देशभक्तिपूर्ण कहानियों को देख सकते हो। कुल कितनी कहानी लिखी प्रेमचंद ने? लगभग 300 कहानियाँ लिखी जो मानसरोवर के 8 खंडों में शामिल है। तो मित्रों, इस तरह प्रेमचंद ने देश की स्वाधीनता हेतु, समाज सुधार, स्त्री की दशा सुधारने हेतु, दलित मुक्ति या मध्यम वर्ग, निम्न वर्ग, इन सब पर कहानियाँ लिखी हैं। मैंने आपको बताया था कि प्रेमचंद ने बस मूलतः ऐतिहासिक कहानियाँ नहीं लिखी हैं, हालाँकि अपवाद में रानी सैरंध्रा जैसी कहानी है, लेकिन मूलतः उन्होंने ऐतिहासिक कहानी नहीं लिखी है। इतिहास में प्रेमचंद का मन नहीं रमता है, इस बिंदु पर तो वो जयशंकर प्रसाद से अलग है। दोनों कहानी संग्रह प्रेमचंद के ब्रिटिश सरकार ने जब्त कर लिए थे। 1910 में सोजे वतन जब्त कर लिया था और 1932 में समर यात्रा जब्त कर लिया था। और यदि कहानियाँ जब्त हो रही हैं तो आप समझ सकते हैं कि कहीं न कहीं वो कहानियाँ देश के आंदोलन से टकरा रही हैं। प्रेमचंद की कहानियाँ, प्रारंभिक दौर की कहानियाँ तो सीधे-सीधे अपने कथ्य को प्रकट कर देती है मित्रों, आकार के दृष्टिकोण से छोटी है, लेकिन 1930 के बाद की कहानियों में बड़ा गहरा भाव है, बड़ी अप्रत्यक्ष संवेदना प्रकट हुई है। और ऐसे ऐसे मार्मिक प्रसंग प्रेमचंद अपनी कहानियों में लाते हैं जो पाठक वर्ग के हृदय पर सीधा प्रहार करते हैं, सीधा प्रभाव छोड़ते हैं। लोकोक्ति और मुहावरों का इतना शानदार प्रयोग किया है प्रेमचंद ने अपनी कहानियों में कि वो अत्यंत सजीव दृश्य बनकर के उभरता है। चलो, ये तो प्रेमचंद की एक रचना धर्मिता के सवाल में हमने कुछ बातचीत की। ये कफन के बारे में क्या कहा जाए? कहीं ऐसा तो नहीं है कि प्रेमचंद उन्नीस सौ छत्तीस में प्रतिक्रियावादी हो गए हों, दलितों को गिरा रहे हों। और जो दलित चिंतक हैं, दलित विचारक जो हैं, वो तो ये कहते भी हैं कि हमें दलित, हम स्वानुभूति से साहित्य लिखते हैं, स्वयं अनुभूति। और प्रेमचंद तो सवर्ण है, ये तो लाला है, कायस्थ है, मुंशी हैं, इन्होंने उस पीड़ा को भोगा ही नहीं है, तो ये तो दलितों को सहानुभूति के दृष्टिकोण से देखते हैं। दलित विमर्श इसी स्वानुभूति और सहानुभूति के मुद्दे को उठाता है।
मित्रों, जिस कफन कहानी की मैंने अभी आपको एक सामान्य कथानक जानकारी दी थी, ये मैं आपको बता दूँ कि प्रेमचंद की ये अंतिम और सर्वाधिक विवादास्पद कहानी है। प्रेमचंद अपनी ये 300 कहानियों में से केवल कुछ ही कहानियाँ ऐसी हैं जिन पर प्रेमचंद अमर हुए हैं और उनमें से एक कहानी कफन भी है। और इस कहानी की विशेषता ये है कि ये कहानी सभी कहानियों से अलग है। ये बात सही है कि इसमें दलित चेतना कहीं नहीं है। कहाँ है दलित चेतना? भीमराव अंबेडकर ने एक बार कहा था कि दलित को ये एहसास दिला दो कि वो दलित है, क्रांति की शुरुआत वहीं से होती है। पर यहाँ तो कोई एहसास ही नहीं दिलाने वाला है। तो ये बात तो सही है, हम बिल्कुल नहीं कहेंगे इस बात को कि कफन कफन कहानी दलित चेतना की कहानी है। चेतना कहाँ है? बिल्कुल सही, कफन दलित चेतना की नहीं मित्रों, दलितों की आर्थिक परिस्थितियों की कहानी है कफन। जमाना चाहे जैसे कफन की व्याख्या करें, बड़े-बड़े आलोचक चाहे जिस प्रकार से कफन को व्याख्यायित करें, बड़े-बड़े प्रोफेसर सेमिनारों में बोलते हुए ये बात कहते हुए सुने जाते हैं, हैरानी होती है, परेशानी भी बहुत ज़्यादा होती है कि क्या ये प्रेमचंद को इतना ही समझ पाए कि कह देते हैं कि दलितों को गिराया है, कामचोर बताया है। अरे भाई, ना तो सवर्ण प्रबुद्ध इस बात को जान पा रहे हैं, ना दलित लोग इस बात को जान पा रहे हैं कि प्रेमचंद या कहना क्या चाह रहे हैं। और यही कहानी कला का उत्सव है, चरम है। ये कहानी कथ्य और शिल्प के लिहाज से एक बहुत गंभीर कहानी और एक अलग ही प्रकृति की कहानी है। एकदम पाठक को स्तब्ध कर देने वाली कहानी है कि प्रारंभ चल रहा है। प्रेमचंद अपनी महान कहानियों में प्रारंभ में ही पाठक को चौंका देते हैं। पाठक हतप्रभ रह जाता है, वो समझ ही नहीं पाता कि ये हो क्या रहा है। घीसू और माधव दोनों आलू खा रहे हैं, जबकि बहू है बुधिया, वो प्रसव पीड़ा से छटपटा रही है। यह अविश्वसनीय सी बात है, क्योंकि इतनी असंवेदनशीलता तो मनुष्य में हो ही नहीं सकती। तो कुछ तो हमारे ऐसे महान आलोचक हैं, महान बुद्धिमान प्रोफेसर लोग हैं, जो इस कहानी की यथार्थता पर ही आरोप लगाते हैं कि ये कहानी बस स्वप्न लोक में ऐसे लिख दी है, इस कहानी में कहीं कोई यथार्थ ही नहीं है। जबकि इस कहानी में जैसे यथार्थ है, वैसा तो आज तक हिंदुस्तान में किसी भी राइटर के द्वारा ऐसा यथार्थ प्रस्तुत नहीं किया गया है।
घोषित रूप से कह रहा हूँ और मेरे कहे हुए को जमाना सुन रहा है। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं प्रेमचंद का समर्थन कर रहा हूँ या मैं प्रेमचंद के विरोध में हूँ या प्रेमचंद के विरोधियों के संदर्भ में बोल रहा हूँ। मुझे फ़र्क पड़ता है मित्रों, रचना में डूब कर रचना क्या कह रही है उसको व्यक्त करता हूँ, उसको व्यक्त करता हूँ। मेरी समस्या है, जब मैं अंधेरे में कविता पढ़ाता हूँ तो बेचैन, वो बेचैनी मुक्तिबोध की मेरे दिल में तड़पती है। मेरी भी हालत तो वैसी हो जाती है कि दिल में तड़पता है अंधेरे का अंदाज, आत्मा में भीषण वेदना, सचित जल उठी देगी। जब मैं त्यागपत्र को पढ़ाता हूँ तो मुझे लगता है कि मृणाल कोई और नहीं, मेरे ही जीवन की भोगी हुई पीड़ा है। मेरा हृदय एक स्त्री हृदय का रूप धारण कर लेता है। मैं ऐसा ही हूँ। इसलिए चाहे कोई मुझे पागल कहे, सनकी कहे, कुछ लोग तो ये कह देते हैं, आज ही मैंने सुना मेरे बारे में एक दो ने ऐसा कुछ कहा कि अरे वो तो इतने घमंडी इंसान है, जबकि घमंड वो आदमी कैसे कर सकता है जो ये जानता है कि छार उठाए लीने की मुठी, दीन उड़ाए पृथ्वी झूठी। वो कैसे अहंकार कर सकता है जो पल पल जीवन की नश्वरता के बोध से संचालित है। मेरे बारे में ये टिप्पणी तो मैं सार्वजनिक रूप से बहिष्कार करता हूँ, ये टिप्पणी का कोई महत्व नहीं है। लेकिन शायद वो इसलिए कह देते होंगे कि मैं अपनी रचनाओं में डूबा रहता हूँ, मैं असामाजिक हूँ, इसमें कोई दोहराए नहीं है। मैं सामाजिक नहीं हूँ। मैं सामाजिक इसलिए नहीं हूँ कि मैं रचनाओं से बाहर निकल ही नहीं पाता। मेरा यही संसार है, हंसने का, रोने का, घूमने फिरने का, विचरण करने का। इसलिए शायद उनको लगता होगा कि हमसे बात नहीं करता है, हमें समय नहीं देता है, तो शायद मैं भी हो सकता है। यहाँ मैं कफन के बारे में आपको अपने जो मनोभाव है वो आपको प्रकट करता हूँ। तो मित्रों, जिन आलोचकों ने कफन कहानी पर यथार्थता का जो आरोप लगाया है कि इसमें यथार्थ कहाँ है, ऐसा तो वास्तविक जीवन में संभव ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं। हालाँकि कुछ आलोचकों ने इसको यथार्थ परक भी माना है। तो इस कहानी को लेकर, कफन को लेकर कथाकारों में, आलोचकों में इतना ज्यादा विरोध मिलता है, यहां तक कि प्रेमचंद को सवर्णवादी की सवर्णवादी मानसिकता का पोषक है यहां तक कह दिया है। दलित लोग क्या ऐसे कामचोर, संवेदना शून्य और अनैतिक मानसिकता से ग्रसित होते हैं? ये सवाल उठाया कि प्रेमचंद ने इस कहानी में दलितों को कामचोर बतलाया, संवेदना शून्य बतलाया, अनैतिक मानसिकता वाला बताया, जो कफन के पैसों से भी दारू पी सकते हैं, शराब पी सकते हैं। तो मित्रों, आज तक इस कहानी का पुनर्पाठ किया जाता है।
आज तक इस कफन कहानी के उद्देश्य पर विवाद बना हुआ है। जैसे कि मैंने अभी आपको कहा कि <coughs> कथानक कुछ ऐसा है कि घीसू और माधव बाप बेटे हैं, घीसू पिता है, माधव बेटा है। दोनों बहुत दिनों से भूखे हैं। तो माधव किसी खेत से जाके आलू चुरा करके लाया है। आलू मटर चुरा के लाते हैं, आज आलू हाथ लग गए, आलू चुरा लाया। और दोनों अलाव के पास, अलाव बोलते हैं जो उसको गाँव के लोग आघाना भी बोलते हैं, जहाँ कुछ भून कर खाते हैं, सर्दियों में तापते भी हैं। तो दोनों अलाव के पास बैठ करके आलू भून रहे हैं, दोनों खाने को बेताब हैं। उधर माधव की बीबी बुधिया प्रसव पीड़ा से पछाड़े खा रही हैं, चित्कार आ रही है। और दोनों का उस तरफ़ ध्यान न होकर के आलू खाने में लगे हुए हैं। और खा भी ऐसे रहे हैं कि उनका तालू भी जल रहा है, क्योंकि ऊपर से तो ठंडा लगता है, जब दांतों के नीचे आता है तो गरम गरम लेकिन गटक रहे हैं। आलू खा क्या रहे हैं, गोया कहना होगा कि आलू निगल रहे हैं, गटक रहे हैं। मित्रों, इस पहलू को आप असंवेदनशीलता से ना जोड़ें। इस पहलू को आप कुछ इस प्रकार से जोड़ें कि भूख से बढ़कर इस जीवन में कोई दूसरी चीज़ हो ही नहीं सकती। जिनके पेट भूखे हैं उनसे पूछो, उनके लिए धर्म, दर्शन, मर्यादा, नैतिकता, संवेदना, इनके लिए कोई स्थान नहीं। उनका सबसे बड़ा उद्देश्य है अपना पेट भरना, अपने प्राणों की रक्षा करना, और जिसने भूख की इस पीड़ा को भोगा है वही जानता है भूख के मायने क्या है। ये चीज कफन के पैसे से जमींदार से पैसे मिलते हैं, दो रुपये अन्य लोगों से मिलता है, मिला जुला के पाँच रुपये मिलते हैं उनको। फिर वो वहाँ भी कफन ना खरीद करके पेट की क्षुधा को ही शांत करते हुए दिखाई देते हैं। घीसू और माधव कामचोर हैं, ऐसा दिखता है। पर मित्रों, क्यों ऐसा है? आप विचार तो करो, क्यों ऐसा है कि वो काम करने की अपेक्षा चुरा करके या मांग कर खाना पसंद करते हैं? क्यों? कहीं ऐसा तो नहीं है कि इनकी अकर्मण्यता का कारण घीसू और माधव के अंदर ना होकर के उस व्यवस्था में हो जिस व्यवस्था ने ऐसे कामचोर पैदा किए।
अरे घीसू और माधव पर चारित्रिक दोष लगाने से पहले जरा उस व्यवस्था को तो आप देख लो, जिस व्यवस्था ने घीसू और माधव को अकर्मण्य और अनैतिक बनाया है, संवेदना शून्य बनाया है। बताइए आप कि जिस समाज में व्यक्ति के श्रम का कोई मूल्य नहीं है, उस समाज में कोई श्रम करना पसंद क्यों करेगा? ये बताइए आप। इस गहरे मनोवैज्ञानिक सत्य को पहली बार प्रेमचंद ने पकड़ लिया। जिस समाज में श्रम का कोई मूल्य नहीं है, वहाँ कोई श्रम क्यों करेगा? प्रेमचंद ने इसमें दिखाया है कि जब बहुत ज़्यादा परिश्रम कर रहे हैं, वो भी भूखे मर रहे हैं। अरे जब भूखा मरना ही नियति है तो क्यों ना बिना कोई काम करे भूखा मरे? तो घीसू और माधव को आप अकर्मण्य कहोगे या फिलोसफर कहोगे? वो तो दार्शनिक हैं, वो अकर्मण्य कहाँ है? जिस समाज में कुछ नहीं करने वाला तो राजा बना हुआ है, जो बहुत कम श्रम करके भी अच्छा खाता पीता है, अच्छा पहन रहा है, काम कुछ नहीं कर रहा ना के बराबर, और जबकि जीतोड़ मेहनत करने वाले, खून पसीना एक कर देने वाले, उनको खाने के लिए भोजन भी नहीं मिल पाता है, न पहनने के लिए कपड़े मिल पाते हैं। तो ऐसे लोग अत्यधिक श्रम करने के बावजूद भी जब जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाएँगे तो मित्रों, खाने के नाम पर बेचारा पानी पी करके ये गुजर बसर करते हैं। तो ऐसे समाज में मैं पूछता हूं आप लोगों से, बताइए कि श्रम करना कहां तक उचित है? जरा विचार तो करो, कल्पना करो कि आप घीसू और माधव के स्थान पर होंगे और आपके साथ ऐसा हो कि आप कितना भी काम करो, जब भूखा मरना है आपको, व्यवस्था ही ऐसी है, तो आप काम करके भूखा क्यों मरोगे? अपने शरीर को थकाने का फायदा क्या है? कम से कम पड़े पड़े भूखे मर लो, चोर लो, मांग के खा लाओ, क्योंकि श्रम का मूल्य ही नहीं है समाज में। वहां जाइए आप, निकलिए घीसू और माधव से बाहर, मत लगाइए आरोप इस बात के कि घीसू और माधव कामचोर हैं, मत लगाइए आरोप इस बात के कि घीसू और माधव संवेदनाहीन हैं। आप जरा बताइए कि जो व्यवस्था ऐसी है, किस नैतिकता की बात करोगे? कौन सा आदर्श? एक बार भूख की प्रताड़ना को सहन कर लो, इन तमाम आदर्श और नैतिकताओं से परे हो जाओगे। कोई क्यों नहीं जा रहा है? ना घीसू जा रहा है बुधिया को देखने, ना माधव जा रहा है, क्योंकि उनको पता है आज बहुत दिनों बाद आलू चोरने का मौका मिला है।
एक जना जो उठकर चला गया, शेष बचा दूसरे आलू को गटक कर जाएगा। ये भूख की नियति है, ये भूख की त्रासदी है। और जिसे लोग अनैतिकता कह रहे हैं, वो वास्तव में कहो अनैतिकता, लेकिन वो व्यवस्था की अनैतिकता है। इन दो बेचारे भुक्खड़ों की अनैतिकता नहीं है। घीसू और माधव इस सत्य को जानते हैं, श्रम का बहिष्कार करते हैं, फिलोसफर हैं वो, दार्शनिक है वो मेरी नजरों में। और किसान जो काम कर करके मर रहा है वो तो मूर्ख है। गोदान का होरी ने क्या कर लिया? इतना परिश्रम किया, गाय ला पाया, किसान बने रहने की थोड़ी सी इच्छा थी, बना रह पाया, मजदूर बन गया, डिमोशन हो गया प्रमोशन की जगह, और मजदूर बन करके भी क्या जी पाया? बस सड़क तोड़ते खोते हुए गिलू लग गई, गिट्टी तोड़ते हुए बेचारा मर गया। फिर पूस की रात का हल्कू, मैं पूछता हूं कौन सी जी तोड़ मेहनत में कमी रखता है, बताइए आप। बेचारा फटे कंबल में, कड़ाके की ठंड में, जहां सर्दी पिशाच की तरह उसकी छाती को दबाए बैठा था, ऐसी कड़ाके की ठंड में ना केवल हल्कू, बेचारा उसका वो डॉगी झबरा भी कितना दुख पाते हैं। क्या किया? फसल पैदा करो, पैसे महाजन ले जाए, पैसे जमींदार ले जाए, वाह, तुम्हें फाका करना पड़े, क्या है? इतनी मेहनत करने के बाद भी जब आपको भूखा ही मरना आपकी नियति है, फाके करके अपना शेष जीवन काटना है, तो इस दृष्टिकोण से मित्रों मैं फिर कहता हूं कि घीसू और माधव ये तो पहुंचे हुए दार्शनिक हैं। जब मेहनत करने वाले अपने पेट को भरने में असमर्थ हैं तो फिर वो मेहनत क्यों करें? वाई? समाज के दूसरे लोग दिन रात कड़े परिश्रम करने के बाद भी, प्रेमचंद ने इस कहानी में दिखाया है कि समाज के दूसरे लोग दिन रात कड़े परिश्रम करने के बाद भी घीसू और माधव से अच्छी स्थिति में नहीं है। फिर जब भूखा ही मरना है तो फिर परिश्रम करके अपना खून बहा के भूखा क्यों मरा जाए भला? इस पॉइंट को पकड़िए आप। चलो दूसरा सवाल उठाते हैं। <coughs> बड़े बड़े विद्वानों ने, मैंने कई प्रोफेसरों को बोलते हुए भी सुना है, बड़ी हैरानी होती है उनकी बुद्धि पर कई बार, क्या बोलते हैं, कामचोर है।
दूसरा सवाल उठाया जाता है कफन कहानी के संदर्भ में कि घीसू और माधव इतने संवेदना शून्य क्यों हैं? वे इतने संवेदनहीन कैसे हो गए कि प्रसव पीड़ा से बहू छटपटा रही है माधव की और इन दोनों महारथियों पर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ रहा है। जबकि वो बहू वो है कि बहू ने अपने खून पसीने की कमाई से कई साल, मतलब साल भर तक, कई साल क्या साल भर तक दोनों का दोजख भरा, दोजख नरक पेट। तुलसीदास ने भी कहा है तीन प्रकार की आग होती है, पेट की होती है जठराग्नि, और ये बड़वाग्नि और दावाग्नि से भयानक होती है। आग बड़ी है पेट की जठराग्नि। बहू ने खून खून पसीने की कमाई से साल भर तक इन दोनों के दोजख भरे हैं, पेट भरे हैं दोनों के, घीसू और माधव के। और जिसका माधव ने साल भर तक उपभोग किया अपनी पत्नी का, और जब आज वो प्रसव पीड़ा से तड़प रही है, मर रही है, तो कैसे दोनों बेपरवाह होकर के आलू खाने में मस्त है। क्या हमारा समाज इतना गिर चुका है? क्या दलित लोग इतने संवेदनहीन हो गए हैं? यह एक विवाद का सवाल आज तक बना हुआ है। मित्रों, इस आरोप के बारे में मेरा यह मानना है कि यह कहानी उस व्यवस्था की है जो मनुष्य को अमानवीय बनाती है। समाज ऐसी परिस्थितियों को उत्पन्न करता है जिसमें मनुष्य बहुत हद तक अमानवीय बन जाता है। चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है, मनुष्यता अपनी जगह ठीक है, लेकिन उस मनुष्यता से भी बढ़कर के जो चीज इस धरती पर है वो है भूख। आप सोच रहे होंगे कि आज गुरुजी ने शायद खाना नहीं खाया है। मित्रों, कहानी की भूख को समझने की कोशिश कीजिए आप। जिन लोगों को पेट भरने के लिए खाना नहीं मिल पाता है उनके लिए कैसी मनुष्यता, मैं पूछता हूं उनके लिए कैसी मनुष्यता, उनके लिए कैसी मानवीयता, क्या है परिभाषा? मनुष्यता और मानवीयता सब मिथ्या चीजें हैं। उनके लिए जिनको पेट भरने के लिए खाना नहीं मिलता है, उनके लिए मनुष्यता और मानवीयता से बढ़कर के चीज है पेट की भूख, और उसकी समस्त मनुष्यता उस भूख को शांत करने में लग जाती है।
और जिन लोगों को रोज भरपेट खाने को मिलता है, भोजन मिलता है, हमारे जैसे लोगों को, वो क्या जानेंगे कि भूख मनुष्य को कितना अमानुष बना देती है। भूख से व्याकुल व्यक्ति मानवीय अथवा अमानवीयता में कोई फर्क नहीं कर पाता है, उसका धर्म अपने पेट को शांत करने में निहित रहता है। और घीसू और माधव की यही स्थिति है कि बहू प्रसव पीड़ा से छटपटा रही है, लेकिन वो आलू गटक रहे हैं। दोनों में से कोई बहू को देखने अंदर नहीं जाता, क्योंकि वो समझते हैं कि जो अंदर गया तो दूसरा आलूओं को चट कर जाएगा। ये बहुत भयंकर और बहुत बड़ा यथार्थ चित्र है। इसे अयथार्थ नहीं कहोगे, ये घोर यथार्थ है। भूख मनुष्य के लिए प्रथम है, प्रथम। मानवीय अमानवीय का फर्क प्रकृति नहीं करती है कि ये मानवीय है तो इसको भूख नहीं लगे, ये अमानवीय है तो इसको भूख नहीं लगे। भूख मनुष्य के लिए प्रथम। मानवीय और अमानवीय का फर्क प्रकृति नहीं करती। प्राचीन काल से मनुष्य जानवरों को मार करके खाता आ रहा है, तब वे अमानवीय नहीं थे। अब बताओ, अब चूंकि समाज बन गया है, समाज के नियम बन गए हैं, तो ये मानवीयता अमानवीयता का बोध घर में कर गया, हमारे हृदय में आ गया। तो याद करो ना, वो पाषाण काल में वो कैसे कैसे जानवरों का कच्चा मांस खाया करते थे, तब वो कहाँ चली गई थी मानवीयता उस समय? सभ्य समाज बन गया, नियम बन गए, बड़े गहरे सवाल बना दिए मानवीयता के अमानवीयता के। चलो ठीक है, जीवन की मूलभूत सुविधाएं ही मनुष्य को सभ्य बनाती है, ये मैं आपको बता देता हूं। और जिसके पास पेट भरने का भोजन नहीं हो, जिसके पास तन ढकने को कपड़े नहीं हो, उसके लिए सभ्यता कोई माने नहीं रखती है। और इस तरह मित्रों, कफन दो कामचोर व्यक्तियों की कहानी नहीं है, बल्कि उस सभ्यता की देन है जो समाज की विकृतियों से उत्पन्न हुई है। इस प्रकार से जानो आप इस कहानी को। समस्या घीसू और माधव की संवेदनहीनता नहीं है, समस्या तो समाज की विकृतियां हैं जो घीसू और माधव को पैदा करती हैं। घीसू और माधव कफन के रुपयों से भोजन खाते हैं। एक प्रकार से दोनों समाज के प्रति विद्रोह करते हैं, एक ऐसे समाज के प्रति विद्रोह करते हैं जो विडंबनाओं की सृष्टि करता है। कफन किसे कहते हैं? कफन का मतलब है मरे हुए शरीर को, अर्थात शव को सम्मान देना। कफन मतलब यही है।
सबको सम्मान देने का नाम है कफन। कफन उड़ा दो। अरे जीते जी सम्मान नहीं दे पाए आप, कैसा समाज है ये आपका? जीते जी समाज नहीं, जीते जी सम्मान नहीं, जीते जी तो तन ढकने के लिए आपको चिथड़ा भी ना मिलेगा, मरने के बाद आपको नया कफन दिया जाता है। वाह रे समाज, वाह। कबीरदास की पंक्ति याद आती है मित्रों। कबीरदास ने कहा कि हमें का उड़ावे चदरिया चलती बिरिया, अब तो हम जा रहे हैं, चादर क्यों उड़ा रहे हो, रहने दो। प्राण राम जब निकसन लागे छूट गई सब महल अटरिया, हमें का उड़ावे चदरिया चलती बिरिया। सोचो आप, अनायास नहीं है कि इस कहानी के अंत में घीसू और माधव के मुंह से गाना निकलता है, ठगनी क्यों नैना झमकावे। कबीरदास, कबीरदास की पंक्ति है ये, माया माँ ठगनी हम जानी, ठगनी क्यों नैना झमकावे। मैं समझता हूं कि शायद ये एक पंक्ति को यदि आप समझ जाएं कि ठगनी क्यों नैना झमकावे, इस पूरी कहानी को आप समझ जा रहे हैं। तो मित्रों, यदि कफन के पैसों से घीसू और माधव आज अच्छा भोजन कर लेते हैं, यदि वो शराब पी लेते हैं, तो मैं समझता हूं कि यह तथाकथित सभ्य समाज के प्रति विद्रोह की भावना है। लेकिन जानबूझकर नहीं, बल्कि समाज में व्याप्त विडंबनाओं के चलते ऐसी स्थितियां पैदा होती हैं। घीसू और माधव इस संदर्भ में अनैतिक या अमानुषिक नहीं हैं। जो भूखे हैं वे उस पैसे से पेट तो भरेंगे ही। संस्कार उनके लिए प्राथमिक नहीं है। किन संस्कारों की बात कर रहे हो आप? घीसू और माधव से आप संस्कार की अपेक्षा करते हो? करते हो तो आप गलत हो, यू आर रॉन्ग। संस्कार इनके लिए प्राथमिक नहीं है। अरे जिनका पेट भरे हो संस्कार तो उनके लिए है। मर्यादाओं मूल्यों की रक्षा तो तब होगी जब पहले पेट भरा हुआ हो। अरे मित्रों, जिसका पेट खाली है उसके लिए क्या मर्यादा, क्या मूल्य, कौन से संस्कार? इस तरह घीसू और माधव का कफन के पैसों से खाना खाना सभ्य समाज को मुंह चिढ़ाने के समान है। वो सभ्य समाज को मुंह चिढ़ा रहे हैं और ऐसा उनको करना चाहिए था। क्या है उनके घर में, क्या दिखाया है प्रेमचंद ने कफन में? अभी पढ़ेंगे इस पाठ को हम।
आप सोच रहे होंगे गुरुजी ज़्यादा भावुक हो रहे हैं। मित्रों, मुझे इस कफन कहानी से भी अधिक दिक्कत इस बात को लेकर के है कि बड़े बड़े बुद्धिजीवी बनते हैं, इतना सा भी प्रेमचंद को नहीं समझ पाते, प्रेमचंद पर व्याख्यान देने जाते हैं, वहाँ दिक्कत होती है। जब मैं सुनता हूँ कहीं से भी कि घीसू कामचोर है, संवेदन शून्य है, दलित लोगों पर लिखी गई इतनी महान यथार्थवादी कहानी है, दलित लोग ही इसका बहिष्कार करते हैं, बताओ विडंबना। खैर, क्या लिखा प्रेमचंद ने इस कहानी में? बताया कि घीसू और माधव, उनके घर में दो चार मिट्टी के बर्तन हैं, कहीं कोई अनाज पानी नहीं है, धन दौलत की बात तो दूसरी बात है। ये किसी समाज का कोई कल्पित चित्र हो सकता है क्या, मुझे आप बताओ? जो लोग कहते हैं कल्पना में कहानी लिखी गई है, अयथार्थवादी है, इतने ज्यादा वास्तविक यथार्थ का चित्रण यहां हो रहा है। इन गरीबों के लिए सभ्यता, संस्कृति, मूल्य सब बेकार है, बेकार। फणीश्वरनाथ रेणु को पढ़िए आप, आजाद भारत के प्रेमचंद कहलाते हैं, आत्मा का शिल्पी कहलाते हैं। फणीश्वरनाथ रेणु प्रेमचंद के बाद दूसरे बड़े महान कथाकार हैं। फणीश्वरनाथ रेणु को पढ़िए आप। क्यों मुझे रेणु याद आ गया बीच में ऐसे ही? मुझे मित्रों रेणु की पंक्ति याद आ रही है। रेणु ने एक जगह लिखा है कि पहले मनुष्य को मनुष्य बनाने की जरूरत है। इंसान परंपरागत मूल्यों से नहीं बनेंगे, बल्कि जब तक उनकी बुनियादी मूलभूत जरूरतें पूरी नहीं हो जाएंगी तब तक वो ऐसे ही बने रहेंगे। ये समझिए आप। तो मित्रों, घीसू और माधव जब बुधिया के कफन के पैसों से शराब पी लेते हैं तो वो कैसी दार्शनिक बातें करते हैं। आप इसको कहानी में नोट करेंगे पढ़ते समय, आपने पढ़ी भी होगी, और शायद हिंदी का ऐसा कोई विद्यार्थी नालायक होगा जिसने इस कफन कहानी को आज तक नहीं पढ़ा है। <coughs> घीसू और माधव जब बुधिया के कफन के पैसों से शराब पी लेते हैं तो कैसी दार्शनिक बातें करते हैं। शराब के नशे में धर्म और समाज के आडंबरों का पर्दाफाश करते हैं। घीसू कहता है कि जिसको जीते जी चीथड़ा ना मिला उसे मरने पर कफन, वाह रे समाज। समझो आप, और घीसू यह भी सोच रहा है इस कहानी में कि यदि कफन के ये पैसे पहले मिल जाते तो बुधिया की दवा दारू का इलाज ना हो जाता, इंतजाम ना हो जाता, उसका इलाज ना हो जाता। सच तो यह है कि ये पैसे बुधिया के जीवित रहने पर मिल ही नहीं सकते थे। सभ्य कहलाने वाला समाज कितना स्वार्थी है, कितना घिनौना है, इस बात को घीसू और माधव दोनों जानते हैं। उनको पता है कि यदि इस सब का संस्कार नहीं किया गया तो इससे सड़ांध फैलेगी और सब जनों का रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए लाश को ठिकाने लगाने के लिए ये सब समाज के लोग इसका इंतजाम करते हैं और घीसू और माधव ऐसे समाज का बहिष्कार करते हैं। ये चीज है। उनको चिंता बुधिया के लाश की नहीं है, चिंता इस बात की है कि लाश सड़ेगी, हमारी नाकों में जाएगी और हमारी नाकें सभ्य हैं। तो मित्रों, यदि घीसू और माधव ऐसे समाज का बहिष्कार करते हैं, ऐसे तथाकथित उच्च वर्गों की तथाकथित सभ्य संस्कृति का पर्दाफाश करते हैं, तो मैं पूछता हूं कि वो क्या गलत करते हैं? फिर कैसे कह रहे हो कि ये कहानी निठल्लेपन की कहानी है, अनैतिकता को दिखाती ये कहानी है, कैसे कहते हैं लोग? यह कहानी दलितों के निठल्लेपन और अनैतिकता की कहानी नहीं है। लेखक प्रेमचंद ने यहां समाज में व्याप्त जो यथार्थ है उसका सजीव चित्रण किया है। वास्तविक परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए ऐसी निकृष्ट समाज व्यवस्था पर इतना गहरा कटाक्ष इसमें किया गया है। और प्रेमचंद ने जो पात्रों का चयन किया, घीसू और माधव, इससे सटीक पात्र और संभव ही नहीं थे। प्रेमचंद ने मित्रों इस कहानी में इस सत्य को व्यक्त किया है कि जिसे जिंदा रहने के लिए खाना ना मिल सके उसके लिए सभ्यता, संस्कृति, मूल्य, परंपराओं के लिए कोई अहमियत नहीं होती और ना ही उनसे इस चीज की उम्मीद करनी चाहिए। इसलिए मित्रों हम ये कह सकते हैं कि ये कहानी दलित विरोधी नहीं है। समझो दलितों, इस कहानी को समझो। ये कहानी दलित विरोधी नहीं है, बल्कि प्रेमचंद ने सही पात्रों का चुनाव किया है कि किस प्रक्रिया से गुजर करके मनुष्य गिरता है, उस प्रक्रिया को व्यक्त करने वाली कहानी का नाम है कफन। और मैं कह रहा हूं कि प्रेमचंद की ये जो कफन कहानी है, ये प्रेमचंद की कहानी कला का उत्कर्ष उत्कर्ष है। प्रेमचंद टूटते जीवन मूल्यों का जो विचित्र रूप देख रहे हैं, वो प्रेमचंद को बहुत आकर्षित कर रहा था। तो प्रेमचंद टूटते जीवन मूल्यों का यथार्थ विचित्र रूप उसको आकर्षित कर रहा था और भीतरी कमजोरियों के साथ भीतरी कमजोरियों के साथ उसके इंसान के रूप में सोचने का जो यहाँ वही रूप नहीं है जो उनकी पहले की आदर्शवादी कहानियों में नजर आता है। ये कहानी घोर यथार्थवादी कहानी है। मरते जीते पात्रों को प्रेमचंद ने यहाँ यथार्थवादी ढंग से प्रस्तुत किया है मित्रों, इसलिए भूलना मुश्किल है घीसू और माधव पात्रों को, और भूलना मुश्किल है उन कठिन स्थितियों को जहाँ वो सोचते हैं घीसू और माधव कि कैसा बुरा रिवाज है, जीते जी तन ढकने को चीथड़ा ना दिया जाए, उसे मरने के बाद नया कफन चाहिए। जो घीसू इस बात को कहता है तो मित्रों आप इसको ऐसा नहीं समझे कि ये घीसू और माधव के नीचे गिरते चले जाने की कहानी है। नहीं, ये कहानी घीसू और माधव के नीचे गिरते चले जाने से तो कहीं ज़्यादा ऐसे कमज़ोर होते समाज की कहानी है जहां इंसान को इंसान की तरह जी भी नहीं पा रहा है, जहां इंसान इंसान की तरह जी भी नहीं पा रहा, जी भी नहीं सकता है। आप याद करो सदगति सदगति कहानी का जो दुखी है और कफन के ये घीसू और माधव है, मित्रों ये ऐसे पात्र हैं जब स्मृति में बसते हैं तो भुलाए नहीं भूलते, भुलाए नहीं भूलते। ये है कफन कहानी की मूल संवेदना जो मैंने आपको मित्रों यहाँ स्पष्ट की है। तो इन पहलुओं को आपको ध्यान में रख करके अगली क्लास में हम कफन कहानी का अध्ययन करेंगे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।